अगर आप अपने दिमाग पर पूरा काबू पा लेते हो यह जो दिमाग है वो पूरी तरह से आपके कंट्रोल में आ जाता है तब आपके लिए कुछ भी पाना, कुछ भी बनना, कुछ भी करना आपके लिए चुटकियों का खेल बन जाता है ऐसा क्यों होगा? क्योंकि जब आपका दिमाग आपकी कंट्रोल में होगा तब आप आलस को कंट्रोल कर सकते है आप focused रह सकते है आप distraction क्या होता है आप भूल चाओगे आप जैसे चाहो वैसे अपनी body को कंट्रोल कर भाओगे कहाँ energy देनी है कौन सी चीज काम की है कई बार में पता होता है कि ये काम का है लेकिन करनी बात है तो वो दिमाग को कंट्रोल ना करने की वज़े से होता है हद पार महनत करने लग जाओगे आप जो मैं कहता हूँ न हद पार महनत करो work like hell, 100 hours of week वो करने लग जाओगे लेकिन ये दिमाग कंट्रोल होगा कैसे है इसका practical solution क्या है क्या ऐसी बात है अगर आपको मैं वो समझा दू उसके बाद में आपको लगेगा क्यार ये बैस चीज है इसके उपर मुझे practice करने है practice लगेगी इस वीडियो के आपका सोचने का नजरिया 100% बदल जाएगा और आपका mind आपके पूरी तरह से control में होगा आप जैसा चाहो वैसे आप अपने mind को जहां चाहो वा लगा सकते हो जितनी देर के लिए चाहो उतनी देर के लिए लगा सकते हो और वापस जब आप चाहो तब हटा सकते हो एक जो कार होती है वो आपके काबू में कब आती है जब आपको उसके पूरे system अच्छे से पता होते है कि clutch, brake, steering काम कैसे करते है वैसे ही अगर आप अपने mind को control करना चाहते हो तो सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि आखिर ये काम कैसे करता है कोई भी चीज काम कैसे करती ही वो पता सल जाती है तो उसको control करना आसन हो हमारे mind में ऐसा क्या होता है कि हमारा mind कभी एक जगर tick नहीं पाता है ये tick करके रह नहीं सकता है और हर टाइम हम छोटी-छोटी चीजों से distract क्यों होते है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हम किसी भी काम को awareness के साथ में नहीं करते है और जो हम चीजों को भूलते है वो भी इसी वज़े से होता है क्योंकि हम awareness के साथ में नहीं कर रहे है happiness, कोई जगह, कोई इंसान, कोई memory, नचाने क्या क्या स्टोर रहता है, उन सब चीजों को आप एक एक बल्ब की तरह मान सकते हो, वो सभी बल्ब से हैं, और awareness यानि की ध्यान का काम light के जैसा होता है, जिस टाइम आप कपड़े के बारे में सोचोगे, तब आप अपनी energy के बल्ब को जलाने में दोगे, उस वक्त कपड़े का बल्ब जल रहा है आपकी दिमाग में, यानि की आपका focus कपड़े पर होगा, आपकी energy सब वहाँ पर जाएगी, और next आपका mind food की तरफ चला जाता है, खाना दिमाग में आ गया, तो कपड़े का बल्ब अब सही से लगा आते हो और आपका time विष्ट करते हो, और आप aware रहकर एक चीज के बारे में सोच नहीं पाते हो, जैसा मैंने अपनी एक वीडियो में बता रखा है, law of attraction की वीडियो में, कि आप किसी एक चीज के बारे में 100% focus के साथ में सोचती हो, बट यहां तो हर बार अलग लग bulbs जलते एक बल्ब ठिक से लगा है नहीं, दूसरा लग जाता है, तो वो life में manifest होता ही नहीं है, जो हम चाहते है, वो हो नहीं पाता है, क्योंकि focus नहीं रहा पाते है, दिमाग control में नहीं है, अब इसका solution क्या है, आपने एक बात सुनी होगी, practice makes a man perfect, आपने अगर कभी meditation किया होगा, तो आपको पता होगा कि meditation practice में हम हमारी awareness यानि की consciousness को एक जगह focus रखने की practice करते हैं, हमारा जो consciousness है, उसको एक ही जगह पर रखने की कोशिश करते हैं, ताकि वो अलग अलग बढ़के ना, और कुछी time practice के बाद आपकी awareness इदर उदर बढ़कना बंद होती है, और आप focused रहते हैं, क्योंकि आपने उसे एक जगह रखने की practice की है, जिस तरह से कोई काम होता है, उसकी practice करते हैं, उसी तरह से दिमाग को control करने की भी practice होती है, जितना आप उसको एक जगह रखने की practice करते हो, उतना और आप उसमें better होते हो, और उतना ही आप दिमाग पर काबू पाते हो, इस practice की ही वज़ा से आप अपने जिन्दगी में एक टाइम ऐसा लाते हो कि आप चाहो वैसा कर लेते हो आपके mind में आता नहीं है कि यार मैं करना चाहता हो लेकिन हो नहीं रहा है हमारी awareness हमारा focus जो है वो बार-बार इसलिए प्रटकता है क्योंकि हमने awareness को हमेशा इदर-ओदर प्रटकने दिया है हमने practice भी इसी की ही किये उसे इदर-ओदर प्रटकने की practice की है हमने इसे कभी एक जगह रखने की practice की ही नहीं और इस भटकने की practice को हम नजाने कितने सालों से करते हारे और इसी बटकने की practice को हम टालने का कीड़ा भी बोल सकते है कि अभी कुछ दिमाग में आया करने का उसको करने बैठे थोड़ा करा और दिमाग में कुछ और आ गया और इसको टाल दिया इस तरह से हम चीजे टालते ही रहते हैं तो ये दिमाग कंट्रोल में ना होने की ही वज़ा से हम चीजे भी टालते हैं ये कीड़ा एक जगा पर तभी आएगा जब आप उसे बार-बार भटकने से रोकोगे या उसकी practice करोगे बिना practice आप इसको control नहीं कर सकते हैं अगर आप 20 साल की हो 25 साल की हो इसका मतलब यह है कि 25 साल तक आपने इसको बटकने की practice दी है इसका मतलब 25 साल तक आपकी practice हो चुकी है बटकने की अब आपको 2 या 3 महिने की practice करनी होगी इस दिमाग को control करने की तब जागर के आपको फरक लगेगा अगर आपने सोच टिया है कि मैं मेरे माइंड को पूरी तरह से कंट्रोल में लाकर ही रहोगा तो जो बताओगा उस पर पूरा ध्यान देना एक इंसान एवरेज 8 गंटे के नीद लेकर उठता है तो वो लिमिटेड एनर्जी के साथ में उठता है जब वो एनर्जी पूरे दिन यानि कि बाकी के सोला गंटा खर्च हो जाती है तब आपको नीद आने लग जाती है अब आप ये मस समझना है कि माइंड थक जाता है माइंड कभी थकता नहीं है वो नीद में भी काम करता है क्योंकि इसी वज़े से हमें सपने भी आते है तो मैं एनर्जी के बारें बात कर रहा था कि ये लिमिटेड होती है जब आप उठते हो तब इस एनर्जी को आप पैसो कितरे देखो कि ये मेरे पास लिमिटेड है और मुझे सिरफ वही खर्ज करनी है जब आप इस एनर्जी को इन्पर्टेंस दिन लग जाते हो तब आपका दिमाग आटमेटिकली उसी जगह पर लगेगा जो काम का है और ये कुछ ही प्रैक्टिस के बाद में पॉसिबल है दिमाग को कंट्रोल करने का मतलब है ध्यान को एक जगह लगा ला और ध्यान एक जगह तब लगता है जब इसकी प्रैक्टिस करते है अगर दिमाग और हैवित्स को कंट्रॉल करने को लेकर आप दुनिया की बैस्ट बुक्स पर्णने चाहते हो अगर आपको knowledge gain करना है क्योंकि knowledge is power ये books हिंदी में भी available है और English में भी तो दिमाग, आदत, energy, trigger system, discipline, सोच और subconscious mind के ओपर मेरी favorite books की list मैंने बनाई है जो इस video के निचे description में आपको मिल जाएगी इस video का description open करो मेरी वाँ पे आपको favorite books के links मिल जाएगे जो Amazon पर available है और आपको पढ़नी स्टार्ट करनी चाहिए विश्वाल्द विर्बैस्ट मैं शकील कुल मित्र से आपके सपनों को support करता हूँ